आ चुका है और वापस से उसको जेल वैन के अंदर बैठाया जा रहा है। तमाम मीडिया कर्मी यहां पर मौजूद हैं और कोशिश कर रहे थे atique ahmed से बात करने की, लेकिन क्योंकि उसकी सिक्योरिटी भी बहुत ज्यादा टाइट है तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि atique ahmed वापस जेल वैन के अंदर अब जा चुका है। वापस atique ahmed jail van के अंदर बैठ गया है। अब क्योंकि पंद्रह से बीस मिनट का वक्त इस काफिले को यहां पर रुके हुए हो चुका है और atique ahmed को वॉशरूम जाना था, वॉशरूम भी वो जा चुका है। इन गाड़ियों के अंदर डीजल भी जो है वो भर चुका है। अब देखना यह होगा कि आखिरकार ये जो काफिला है वो कितनी देर बाद रुकता है, क्योंकि जैसा कि मैं पहले भी अपने दर्शकों को बता रहा था कि ये काफिला जो है पांच घंटे के बाद रुका था। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर यह काफिला पांच मिनट के लिए रुका था, उसके बाद ये काफिला नहीं रुका। पांच घंटे तक लगातार जो ये गाड़ियां थी वो चलती रही। उसके बाद अब ये काफिला यहां इस पेट्रोल पंप पर रुका। इन दोनों गाड़ियों में डीजल डलवाया गया। इसके अलावा जो और तमाम गाड़ियां यहां पर मौजूद थी पुलिस की, उन गाड़ियों के अंदर भी डीजल डला है और अब ये काफिला यहां से निकलने के लिए एक बार फिर से तैयार हो चुका है। और अब ये देखना होगा कि आखिरकार अगला जो स्टेशन है वो क्या होता है, आखिरकार आगे जो ये काफिला है वो कहां पर रुकेगा। इसी जेल वैन के अंदर atique ahmed मौजूद हैं। अब ये जेल वैन बिल्कुल तैयार है। पुलिसकर्मी भी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल वापस से तैयार हो चुके हैं और अब जो पुलिसकर्मी है वापस जेल वैन के अंदर आपको बैठते हुए नजर आएंगे। <clears throat> तस्वीरें कैमरामैन प्रवीण दीक्षित आपको दिखा रहे हैं और यहाँ से भी आप देखिए तस्वीरें कि पूरी जेल वैन को पुलिसकर्मियों ने घेर कर रखा हुआ है ताकि कोई इस जेल वैन के पास ना पहुंच सके, क्योंकि लगातार ये आरोप लगाए जा रहे थे atique ahmed की तरफ से, atique ahmed के परिवार की तरफ से कि उसके साथ रास्ते में कुछ भी हो सकता है। लेकिन जिस तरीके से अहमदाबाद से atique ahmed को यहां पर लाया गया और क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर था कि atique ahmed को वापस से अमरा
को पूरी तरह से पढ़ा नहीं गया है, उस पर विचार होगा। विचार करने के बाद एक जजमेंट में कहाँ जो है क्या खामियाँ हैं, क्या उसमें कमियाँ हैं, त्रुटियाँ, उसको देखने के बाद ही अपील दाखिल होगी।
ठीक है, अभी फिलहाल कोर्ट में जब फैसला आया उसके बाद साबरमती जेल आने का आग्रह किया था, ऐसा क्यों?
क्योंकि उत्तर प्रदेश शासन या उत्तर प्रदेश पुलिस पे पूर्व सांसद atique ahmed जी को भरोसा नहीं होगा।
ठीक है, क्या क्या कहा था उन्होंने कि क्या और केसेस लादे जा सकते हैं और क्या वजह थी साबरमती जेल लौटने की?
नहीं नहीं, कुछ केसेस की बात तो नहीं थी। फिलहाल जो है पूर्व सांसद atique ahmed जी ने न्यायालय में अपील की कि जो है न्यायालय कंधे पे बंदूक रख के शासन अब कुछ हमारी हत्याएं करा सकता है, घटना कुछ भी दुर्घटनाएं की जा सकती है, इसलिए मैं वापस साबरमती जेल भेजा जाए।
ठीक है, अभी भी उनको डाउट है कि ऐसा हो सकता है?
नहीं, ऐसा तो नहीं लग रहा है अब तो, चूंकि अब जी हाँ, हम तो साथ ही चल रहे हैं।
आप साथ ही चल रहे हैं?
ठीक है, तो अब कहाँ अपील करेंगे? सुप्रीम कोर्ट जाएंगे? हाई कोर्ट जाएंगे?
नहीं नहीं, अभी तो उच्च न्यायालय ही जाएंगे, हाई कोर्ट ही जाएंगे।
अभी उच्च हाई कोर्ट जाएंगे।
हाई कोर्ट इलाहाबाद में ही अपील होगी।
तो आपको लग रहा है कि वापस एक बार ये काफिला आएगा दोबारा हाई कोर्ट?
नहीं, दोबारा हाई कोर्ट नहीं आएगा।
लगता नहीं। वीडियो कॉन्फ्रेंस
नहीं लगता पुलिस ने पुलिस ने ऐसा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश, उच्च न्यायालय का भी आदेश है कि जो भी पेशी या तलबी हो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से।
सर दीदी सर वकील परिवार के लोग साथ हैं क्या आपके साथ?
अभी क्यों आना पड़ा?
नहीं, परिवार के लोग अब साथ नहीं है,
अभी क्यों आना पड़ा?
आप ही साथ, आप ही अकेले?
क्योंकि जजमेंट था, जजमेंट में फिजिकली जो है अपीयरेंस जरूरी होती है, इसलिए M P M L A court ने इनको जो फिजिकली तलब किया था।
सर क्या रोजा रखा है
ने उमेश पाल मर्डर केस में रिमांड की एप्लीकेशन भी लगाई थी, लेकिन उस पर कोई सुनवाई,
नहीं नहीं ऐसे नहीं नहीं सी जी एम में ऐसे कोई सी जी एम कोर्ट में ऐसे कोई भी एप्लीकेशन जो है पुलिस द्वारा, पुलिस धूमनगंज थाना द्वारा कोई भी ऐसे प्रार्थना पत्र नहीं दिया गया था, इसलिए ऐसे कोई सुनवाई हुई नहीं।
जानकारी मिल रही थी ऐसी कि दिया गया है, लेकिन अगर नहीं दिया गया तो आगे दिया जाएगा, तो रिमांड मिलेगी तो फिर
आ, आगे दिया जा सकता है, फिलहाल वर्तमान में तो गलत ही सूचनाएं दी गई थी कि रिमांड की एप्लीकेशन पड़ी है।
तो अब ये काफिला जो है आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि दोबारा से यहाँ से निकलने वाला है और ये atique ahmed के वकील थे जो
सर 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 अतीक
नहीं, चूंकि शुगर से जो है रोगग्रसित हो सकता है आज रोजा न रखे हो, चूंकि लंबा सफर था जी।
लगातार।
उससे पहले
हाँ, इससे पहले उन्होंने रोजा रखा हुआ था रमजान के महीने में।
तो आप देख सकते हैं जो वकील साहब थे उनका कहना कि रमजान के समय में उन्होंने रोजा रखा था। फिलहाल अभी इस गाड़ी के अंदर अतीक बैठ चुके हैं और आपको हम दिखा रहे हैं ये, यानी कि अभी गाड़ी थोड़ी देर में आगे बढ़ेगी राजस्थान की ओर। और ये परशुराम जी है जो लगातार इस गाड़ी को चला रहे हैं और सबसे ज़्यादा इनने ही इस गाड़ी को ड्राइव करी। परशुराम जी, पुलिस कहीं ना कहीं अपना कर्तव्य निभा रही है। हाँ हेलो, ठीक है।
दो तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर आप इस समय देख पा रहे हैं। देखिए, दो रिपोर्टर्स हमारे लगातार इस काफिले को फॉलो कर रहे हैं और कोई भी जानकारी ना छूट पाए, इसीलिए वो लगातार वहां से जुड़ी हुई हर तस्वीर, हर खबर, हर अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। मनोज भी हमारे सहयोगी आपको इन तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे। मनोज
जी बिल्कुल, देखिए अब वापस से काफिले के चलने की तैयारी जो है वो शुरू हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि जो पुलिसकर्मी हैं वो एकदम तैयार हो चुके हैं। डीजल जो है दोनों जेल वैन में डलवाया जा चुका है। इसके अलावा जो बाकी गाड़ियां पुलिस की चल रही थी उन गाड़ियों में भी डीजल डलवाया जा चुका है। अब से बस कुछ ही देर का समय बाकी है कि इस गाड़ी के अंदर ड्राइवर बैठ जाएंगे और उसके बाद ये काफिला वापस से चलना शुरू होगा। और जैसा कि मैं पहले भी बता रहा था कि करीब सात सौ किलोमीटर का सफर अभी बाकी है, यानी कि एक लंबा सफर जो है इस काफिले को तय करना है। शाम करीब छह साढ़े छह के बजे करीब ये काफिला साबरमती जेल पहुंचेगा। तो अभी ये भी देखना होगा कि आगे अब कितनी देर बाद ये काफिला रुकता है। और यहाँ आप तस्वीरों में देखिए कि जो पुलिसकर्मी हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और जो डीजल अभी डलवाया गया था उसकी पेमेंट यहाँ।
जी मनोज, बिल्कुल, तो तकरीबन अभी कम से कम बारह घंटे और लग सकते हैं। जिस तरह से आपने बताया कि सात सौ किलोमीटर का सफर अभी बाकी है और atique ahmed को वापस साबरमती जेल पहुंचाने तक लगातार ये कवरेज एबीपी न्यूज पर जारी रहेगी। आप और नितिन लगातार इस काफिले को फॉलो करते रहिए। हम ये तस्वीरें आप दोनों के ही जरिए दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं। दो तस्वीरें टीवी स्क्रीन पर, कैमरा वन, कैमरा टू, जहां पर आप देख पा रहे हैं कि आज सुबह जब atique ahmed पहली बार इन तस्वीरों में दिखाई दिया, जब वो यहां पेट्रोल पंप पर गाड़ी से उतरा और उसके बाद वापस गाड़ी पर बैठा। हर एक तस्वीर एबीपी न्यूज पर।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए।
और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।